Hello everyone, welcome to Ugipurclasses। आज की इस वीडियो में कक्षा नौ के वार्षिक परीक्षा विज्ञान के पेपर को हल करने वाले हैं, जिसका कोड आप देख सकते हैं ए बीस हजार है। अगर आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो यह पेपर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए आप पूरा पेपर देख कर जाइएगा, आपका पेपर ऐसा ही आने वाला है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही कार 10 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। यह क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही सरल है। मैं आशा करता हूं कि आप सभी इसको लगा लेंगे। तो चलते हैं, इसको हल करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ कि द कितना दिया हुआ कि 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही कार 10 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। आप जानते हैं कि चाल बराबर कितना होता है, चाल बराबर दूरी अपान समय होता है। कितना? दूरी अपान समय। अगर आपसे दूरी पूछे तो दूरी आपका चाल गुणे समय होता है। कितना? चाल गुणे समय। चाल आपका दिया है कितना? 36 किलोमीटर प्रति घंटा दिया है और समय आपका 10 मिनट दिया है। 10 मिनट दिया है तो इसको भी आपको घंटा में चेंज करना है। तो घंटा में चेंज कैसे करेंगे? अगर 10 को मिनट को घंटा में चेंज करना है तो 60 का आप भाग दे देंगे। किसका? 60 से आप भाग देंगे। तो यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल, 6 का 36 में भाग देंगे तो 6 आ जाएगा। कितना किलोमीटर? 6 किलोमीटर आपका उत्तर आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर आ जाएगा। अगर आपको पेपर की क्वालिटी थोड़ी कम दिखाई दे रही है तो आप अपने वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए ताकि यह पेपर आपको अच्छी तरह से शो हो। तो उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि त्वरण का एसआई मात्रक क्या होता है। तो आप सभी को पता है कि त्वरण का जो एसआई मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। कितना? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि किसी वस्तु का जड़त्व किस पर निर्भर करता है। तो मैंने आपको कई बार बताया कि किसी वस्तु का जो जड़त्व होता है वह द्रव्यमान यानी मास पर निर्भर करता है। यदि कोई वस्तु एक किग्रा की है, दूसरी वस्तु दस किग्रा की है, तो दोनों को आपको ढकेलने में उठाने में किसमें ज्यादा बल की आवश्यकता होगी? आप आसानी से बता देंगे कि दस किग्रा वाले को ज्यादा आसानी, ज्यादा मेहनत लगेगा तो उसमें जड़त्व अधिक होता है। अगर आपसे पूछे कोई जड़त्व क्या होता है तो आपको सिंपली बताना है कि जड़त्व क्या होता है, जो किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है उसी को हम जड़त्व कहते हैं। जैसे कि कोई वस्तु गति अवस्था में रहेगी तो वह गति अवस्था में रहना चाहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। अगर कोई वस्तु विरामावस्था में तो वह विरामावस्था में ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। इसी को हम जड़त्व कहते हैं। इसलिए कहते हैं कि जड़त्व जो होता है अपनी स्थिति में होने वाले का परिवर्तन का विरोध करती है, उसी को जड़त्व कहते हैं। यदि कोई वस्तु गति में तो गति में रहना चाहती है, वह विराम में नहीं आना चाहती, वह विराम में तभी आएगी जब उस पर कोई बाह्य बल लगाया जाएगा। उसी प्रकार यदि कोई वस्तु क्या है विराम अवस्था में तो विराम अवस्था में रहेगी, गति में नहीं आएगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। इसी को हम क्या कहते हैं? जड़त्व कहते हैं। उसके बाद चार नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया कि वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को क्या कहते हैं। तो आप ध्यान से देखिए, पूछ रहा है कि वस्तु के द्रव्यमान यम और वेग का गुणनफल भी एम इंटू बी क्या होता है, आप सभी को पता है कि P बराबर एम इंटू बी होता है और P को हम संवेग यानी मोमेंटम कहते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल यानी दो नंबर सही हो जाएगा। उसके बाद पांच नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि दो पिंडों के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल किस पर निर्भर नहीं करता है। आप ध्यान देखिए क्या पूछा है, किस पर निर्भर नहीं करता है। तो आप जानते हैं कि यफ बराबर होता है G M one M two upon R square, उनके बीच की दूरी पर निर्भर करता है, उनके द्रव्यमानों पर निर्भर करता है, गुरुत्वाकर्षण के नियतांक पर निर्भर करता है, उसके द्रव्यमान के योग पर निर्भर नहीं करता है। इसका ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन छह नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि किसी पिंड का द्रव्यमान दो गुना वेग आधा कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा। आप जानते हैं कि देखिए क्या होता है कि के बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर। क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। क्या कह रहा है कि पिंड का द्रव्यमान दो गुना कर दिया जाए, जैसे कि मान लीजिए हाफ हो गया, द्रव्यमान को हम टू एम कर दे रहे हैं और वेग को आधा कर दें, वेग को आधा करेंगे तो इसका क्या हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा, एक बट्टे चार हो जाएगा। तो यहाँ से आपका दो और दो कैंसिल हो जाएगा, दो का गुणा करेंगे दो दूना चार, एक बटे चार यानी एक चौथाई हो जाएगी। कितना हो जाएगा, एक चौथाई हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन आपके सामने पूछा है कि घड़ी की सेकंड वाली सुई का आवर्तकाल क्या होता है। यह क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है कि घड़ी में सेकंड वाली सुई का आवर्तकाल क्या होता है। अगर आपसे पूछे कोई, अगर एक सेकंड की सुई आवर्तकाल मतलब एक चक्कर लगाने में कितना समय लगाती है, तो एक चक्कर लगाने में सेकंड वाली सुई जो है साठ सेकंड लगाती है। कितना, साठ सेकंड लगाती है। तो उसका आवर्तकाल कितना हो जाएगा, एक मिनट हो जाएगा। कितना, एक मिनट हो जाएगा, क्योंकि साठ सेकंड एक मिनट के बराबर होता है। इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि अंतरा आणविक स्थान सर्वाधिक किसमें होता है। अंतरा आणविक स्थान का मतलब होता है जो कणों के बीच की दूरी नजदीक नजदीक किसमें होती है। इसमें पूछा है कि अंतरा आणविक स्थान सर्वाधिक किसमें होता है। यदि हम ठोस की बात करते हैं तो ठोस के जो अणु होते हैं बहुत पास पास होते हैं और इसमें अंतरा आणविक जो आकर्षण बल होता है बहुत नजदीक नजदीक होता है। इसमें स्थान ज्यादा होगा तो वह गैस में होगा। किसमें होगा, जो गैस के कण होते हैं बहुत दूर दूर होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका कौन सा, डी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नौवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से द्रव नहीं है। पूछा है कौन सा, द्रव नहीं। अगर हम कांच पूछे, लकड़ी पूछे, प्रकाश पूछे और वायु पूछे, यहाँ से आपसे द्रव्य पूछा है जिसे हम मैटर कहते हैं। क्या कहते हैं, इसमें आपसे मैटर पूछा है। मैटर तीन अवस्था में पाया जाता है, एक ठोस, द्रव, गैस। अगर कांच की बात करते हैं ठोस होता है, लकड़ी जो होता है ठोस होता है और वायु जो होता है गैस होता है। ये तीनों द्रव्य अवस्था में, जबकि प्रकाश क्या है, एक विद्युत चुम्बकीय तरंग होता है, यह द्रव्य नहीं होता है। इसका ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन आपके सामने कहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व यहाँ पूछा है। तत्व पूछा है जो वायु होता है एक मिश्रण होता है, मिट्टी जो होता है यौगिक होता है, जल जो होता है एक यौगिक होता है। तत्व इसमें आपका ऑक्सीजन हो जाएगा। चार नंबर आपका क्वेश्चन बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा है कि नाइट्रोजन का संकेत क्या होता है, तो सभी को पता है कि नाइट्रोजन का जो संकेत होता है एन होता है, सोडियम का एन ए होता है, एन आई जो होता है निकिल का होता है, और एन आई जो होता है सॉरी एन आई, एन आई जो होता है निकिल का होता है, और एन आई जो होता है नियान का होता है। इसका ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने पूछा है कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी, तो जो प्रोटॉन की खोज की थी वो गोल्ड स्टीन ने कितने कितने गोल्ड स्टीन ने की थी, तो इसका option number D right answer हो जाएगा। लेकिन प्रोटॉन का जो नामकरण किया था तो रदरफोर्ड ने किया था। किसने? रदरफोर्ड ने किया था। उसके बाद देख सकते हैं अगला क्वेश्चन दिया है कि इलेवन एन ट्वेंटी थ्री क्या दिया है, इलेवन एन ट्वेंटी थ्री, इसमें आपको न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात करना है। तो न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात करने के लिए यहाँ एन नहीं सॉरी एन ए होना चाहिए क्योंकि सोडियम है। जब भी आप तेईस में से आपको सिंपली ग्यारह को माइनस कर देना है, जब भी आप तेईस में से ग्यारह को माइनस करेंगे तो आपको न्यूट्रॉनों की संख्या बारह आएगी, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, तीन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है कि डीएनए पाया जाता है, तो डीएनए आप सभी को पता है कि केंद्रक में पाया जाता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि केंद्रक की खोज किसने की थी, तो आप सभी को पता है कि केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, तो इसका ऑप्शन नंबर चौथा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि हड्डियों को पेशियों से जोड़ने वाले रेशेदार को ऊतक को क्या कहा जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं हड्डियों को पेशियों से जोड़ता है तो वह क्या होता है, वह वसा ऊतक होता है, स्नायु होता है, कंडरा या संयोजी ऊतक होता है। तो कंडरा या संयोजी, तो वह संयोजी ऊतक होता है, इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर दिया हो कि नारियल का रेशा होता है, फ्लोएम होता है, कैम्ब्रियम होता है, एपिडर्मिस होता है, जाइलम होता है। तो जो नारियल का रेशा होता है वो एपिडर्मिस होता है, इसका ऑप्शन नंबर चौथा राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया कि उड़ने वाला स्तनधारी कौन सा होता है, तो उड़ने वाला जो स्तनधारी होता है चमगादड़ होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि एक कोशिकीय जंतु रखे जाते हैं मोनेरा में, प्रोटिस्टा में, पादप में या प्राणी में, तो मोनेरा में रखे जाते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि एक बीजपत्री पौधों का उदाहरण क्या है, तो एक बीजपत्री पौधों का उदाहरण क्या है, तो इसका उत्तर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं आपने दिया हुआ है कि खंड वर्णात्मक प्रश्न है। अगला खंड से एक वस्तु विराम अवस्था से चलना प्रारंभ करती है तथा वह पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से चलती है, कितनी देरी में वस्तु का वेग पचास मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा तथा वस्तु कितने समय में कितनी दूरी तय करेगी। आप ध्यान से देखिए, वस्तु का जो त्वरण है ये बराबर पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, यह विराम से चलना प्रारंभ करती है तो यू का मान आपको यहाँ से जीरो हो जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ से v का मान ज्ञात करना है कि त्वरण से चलती है तो कितनी देर में वस्तु का वेग 50 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं विराम से चलेगी तो u का मान आपका जीरो हो जाएगा। त्वरण यहाँ से आपका पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर दिया है और अंतिम वेग v बराबर पचास मीटर प्रति सेकंड दिया है और आपको t का मान पूछा है, तो यहाँ पर आपको गति का पहला समीकरण लगाना है v बराबर u plus A T. क्या हो जाएगा, V बराबर u प्लस टी, यहाँ पर v आप धर देंगे 50, u का मान 0 रख देंगे और a का मान यहाँ से धर देंगे कितना, a का मान आपको यहाँ पर 5 दिया है और t का मान यहाँ से बहुत ही आसान तरीके से निकालेंगे तो आपका 10 सेकेंड आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं आपने दिया हुआ दूसरा क्वेश्चन, संवेग किसे कहते हैं। मैंने आपको कई बार बताया संवेग P बराबर m इंटू we होता है, इसको आपको प्रूव भी कर लेना है। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया है कि दो समरूप गोलों के केंद्र परस्पर एक मीटर की दूरी पर रखें, यदि दोनों गोलों के गुरुत्वाकर्षण बल यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर 10 न्यूटन है, तो गोलों का द्रव्यमान आपको ज्ञात करना है। तो सिंपली आपको गोलों का द्रव्यमान कैसे ज्ञात करेंगे, यह बराबर आप जानते हैं कि G M one M two upon R square होता है। एफ का मान आप यहाँ पर दिया है कि zero point six six seven बराबर जी का मान होता है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुणे दस घाते माइनस ग्यारह गुणे एम स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ एम गुणे एम बटे एक हो जाएगा। तो इसको आपको इस दशमलव को उधर ट्रांसफर करने के लिए दो यहाँ पर करेंगे तो दस घाते माइनस नौ हो जाएगा और ये पूरा कट जाएगा। पूरा कट जाएगा तो इधर ट्रांसफर करेंगे तो आपका क्या यम स्क्वायर बराबर हो जाएगा दस के पावर नौ हो जाएगा। दस के पावर नौ को करेंगे तो दस के पावर आपका तीन आपका उत्तर आ जाएगा, कितना एक हज़ार किलोग्राम द्रव्यमान आपका आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं दिया हुआ कि गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं, उदाहरण देकर आपको इसको हल कर लेना है तथा अनुप्रस्थ तरंग के अंतर आपको अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य में बताना है, द्रव्यमान और भार में तीन अंतर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया है वाष्पीकरण किसे कहते हैं, इसको प्रभावित करने वाले कारकों को स्पष्ट वर्णन करना है, मिश्रण यौगिकों में अंतर बताना है, द्रव्य किसे कहते हैं, द्रव्य तथा गैस के अणुओं की तुलना करना है अथवा आपको परमाणु तथा अणु को परिभाषित करना है और डाल्टन के परमाणुवाद को भी लिखना है। उसके बाद जीव विज्ञान से आपने क्वेश्चन दिया कि माइटोकॉन्ड्रिया का कोशिका का पावर हाउस क्यों कहा जाता है, स्नायु और कंडिका में दो अंतर यानी कंडरा में दो अंतर बताना है, अस्थि और उपास्थि में अंतर बताना है, आवृत और अनावृत पौधों में अंतर बताना है, एबी और स्तनधारी में आपको लक्षण निकला है। इन क्वेश्चनों को आप अच्छी तरह से हल कर लीजिए जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। मैं आपको इसी तरह के नेक्स्ट पेपर के साथ मिलता हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद।